नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। दिस, जिस देश में बेटियों को देवी समान माना जाता है, जिस देश में बेटियों का सम्मान करने की बात कही जाती है और जिस देश में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महिला आरक्षण बिल लाते हैं और ये कहते हैं कि महिलाओं के सम्मान में अब महिलाओं को भी अधिकार दिया जाएगा, उसी देश में जब छोटी-छोटी बच्चियों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है, दुष्कर्म किया जाता है, तो पूरा देश शर्मिंदा हो जाता है। एक मामला Madhya Pradesh से आ रहा है, MadhyaPradesh में, MadhyaPradesh के उज्जैन से, जिसमें 12 साल की लड़की के साथ रेप होता है, जिसमें जानकारी नहीं मिल पाती है कि उस बच्ची का रेप आखिरकार किसने किया। ये जानकारी आपको ये बता दें कि जब 12 साल की लड़की का रेप होता है तो वो सड़क पर यूं ही घूम रही होती है। लगभग 2 से 2.5 घंटे तक वो बच्ची ऐसे ही खून में लथपथ घूम रही होती है और यहाँ पर जब लोगों को जानकारी मिलती है तो पता चलता है कि उसके साथ क्या हुआ है। इसी को लेकर सरकार पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रणनीति तो बनाई जा रही है, लेकिन Madhya Pradesh में बेटियों की सुरक्षा को लेकर कोई बड़ा कदम नहीं उठाया जा रहा है। ऐसे में जो उज्जैन में जो ये मामला सामने आया है, हैवानियत का मामला सामने आया है, इस पर अब राहुल गांधी की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। राहुल गांधी का गुस्सा साफ तौर पर नजर आया है। राहुल गांधी ने Madhya Pradesh की सरकार पर सवाल खड़े किए हैं। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने एक ट्वीट किया है। ये ट्वीट आपको स्क्रीन पर भी दिख जाएगा, लेकिन ट्वीट में राहुल गांधी ने कहा है कि ना न्याय है, ना कानून व्यवस्था है और ना ही अधिकार है। आज Madhya Pradesh की बेटियों की स्थिति पूरे देश में शर्मसार है, मगर Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री बिल्कुल इस मुद्दे को लेकर शर्म नहीं खाते हैं, उन्हें शर्म नहीं आती है। सिर्फ चुनावी भाषण, खोखले वादे, झूठे नारे के बीच बेटियों की चीख उन्हें सुनाई नहीं देती है। ऐसे ही आपको ये बता दें कि यहाँ पर जो ये मामला सामने आया है, बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर एक छोटी बच्ची, 12 साल की बच्ची के साथ ऐसा होता है और वहाँ पर कोई कुछ कर भी नहीं पाता है। अभी आपको बता दें कि Madhya Pradesh में जांच के आदेश दे दिए गए हैं, लेकिन जांच में भी कुछ निकलकर सामने नहीं आया है कि आखिरकार इस बच्ची के साथ ऐसा किया किसने, क्यों हुआ और कैसे ये बीच सड़क पर घूमती हुई नजर आई। अब ये पूरा मामला तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है और राहुल गांधी ने ट्वीट के माध्यम से Madhya Pradesh की सरकार Shivraj Singh Chauhan पर निशाना साधा है और देश के प्रधानमंत्री पर निशाना साधा है। इस मामले को लेकर उज्जैन की जो ये घटना सामने आई, इसको लेकर आपकी क्या राय बनती है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।